बच्चों लास्ट टर्म पर हम लोग डीएनए फिंगरप्रिंटिंग पढ़ रहे थे। डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में हम लोगों ने क्या पढ़ा था? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या होती है और डीएनए प्रिंटिंग फिंगरप्रिंटिंग का उपयोग किसमें किसमें किया जाता है और इसकी आवश्यकता कहाँ पड़ती है और ये प्रोसेस क्या है, इसका सिद्धांत क्या है और इसकी प्रोसेस क्या होती है और इसका मैकेनिज्म क्या होता है। तो उसमें डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को मैंने, हम लोगों ने डिस्कस कर लिया था। आज उसी के आगे डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का जो मैकेनिज्म होता है, इसकी क्रियाविधि होती है कि इस क्रिया को डीएनए फिंगरप्रिंटिंग को करते कैसे। कल तो हमने कि डीएनए फिंगर फिंगरप्रिंटिंग होती क्या है और ये इसका सिद्धांत क्या है, प्रिंसिपल क्या है और ये किसमें आवश्यक होता है, कहाँ कहाँ पर इसका उपयोग किया जाता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का, और इसके पश्चात इसका मैकेनिज्म भी कुछ डिस्कस किया था। आज इसी के मैकेनिज्म के किस प्रक्रिया में क्या किया जाता है डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में, कि कैसे पहचान की जाती है, डीएनए का मिलान किस तकनीकी के द्वारा, किस टेक्नोलॉजी के द्वारा किया जाता है, कैसे किया जाता है, उस पर थोड़ा सा प्रकाश डालेंगे। तो इसमें मैकेनिज्म ऑफ डीएनए फिंगरप्रिंटिंग, तो आरईएलपी एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस मतलब कि विश्लेषण की करते हैं प्रक्रिया, और इस विश्लेषण की प्रक्रिया में, एनालिसिस में क्या करते हैं, एक वरित रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के साथ जीनोमिक डीएनए को छोटे-छोटे खंडों में विभक्त करना। वरित रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के साथ जीनोमिक, जिस डीएनए की हमको पहचान करनी है, जिस डीएनए का मिलान करना है, उस डीएनए को हम क्या करते हैं, छोटे-छोटे खंडों में विभक्त कर लेते हैं। किसके द्वारा? रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा। ये ऐसा एंजाइम होता है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम जो डीएनए को छोटे-छोटे खंडों में विभक्त कर देता है, उसको तोड़ देता है। एक तरीके से रिस्ट्रिक्शन एंजाइम एक कैंची की तरह व्यवहार करता है। जैसे कैंची किसी के द्वारा किसी को काट देते हैं, तो वैसे ही डीएनए की कैंची किसको कहते हैं, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को कहते हैं।
जैसे कि पेपर में आए, रिस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या है या डीएनए की कैंची क्या होती है, तो रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को डीएनए की कैंची कहते हैं। इसका काम क्या होता है? डीएनए को खंडों में विभक्त करना। तो सबसे पहले जिस डीएनए की पहचान करनी, जिसका मिलान करना है, उसको रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा छोटे-छोटे खंडों में विभक्त कर लिया जाता है। फिर क्या करते हैं, ये एग्रोस जेल गाढ़ा पदार्थ होता है एग्रोस जेल, इस जेल एग्रोस जेल में इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा, ये एक तकनीकी इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा डीएनए खंडे को पृथक करना। तो ये एग्रोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस द्वारा पहले रिस्ट्रिक्शन एंजाइम के द्वारा किया और फिर ये एग्रोस जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस के द्वारा डीएनए खंडों को हम लोग पृथक पृथक करते हैं, उसको अलग अलग करते हैं। और इसके पश्चात क्षार द्वारा डीएनए फ्रेगमेंट को विकृत करना। क्षार मतलब बेस, ठीक है ना। क्षार किसको कहते हैं? एल्कली या बेस को क्षार कहते हैं हिंदी में, इंग्लिश में एल्कली या बेस कहते हैं। तो इसको डीएनए फ्रेगमेंट या डीएनए खंड को विकृत कर देते हैं, उसको फैला देते हैं एग्रोस जेल में, विकृत कर देते हैं, उसका रूप बदल देते हैं, अलग-अलग कर देते हैं। जब उसको पृथक कर देंगे, अलग कर देंगे, तो उसकी संरचना बहुत ही स्पष्ट दिखाई पड़ेगी। तो डीएनए फ्रेगमेंट को विकृत करना। फिर इसके बाद नायलॉन मेम्ब्रेन पर सिंगल हेलिक्स डीएनए फ्रेगमेंट को वियुक्त करना। तो ये नायलॉन मेम्ब्रेन, नायलॉन की एक मेम्ब्रेन होती है, पतली झिल्ली सी होती है, उस पर जो सिंगल हेलिक्स या सिंगल हेलिक्स और या एक रज्जुक, मतलब इसका दो सिरे होते हैं डीएनए के, तो इसका एक जो रज्जुक होता है डीएनए का फ्रेगमेंट का, उसको वियुक्त करते हैं, उसको अलग करते हैं। अलग करने के बाद क्या करते हैं, अल्ट्रावायलेट रेज में अनावरण द्वारा वियुक्त डीएनए फ्रेगमेंट को मेम्ब्रेन पर फिक्स करते हैं। तो अल्ट्रावायलेट रेज होती, अल्ट्रावायलेट रेज या पराबैंगनी किरणें, इन पराबैंगनी किरणों में क्या होते हैं, इसको अनावरण करके, मतलब इसको हटा करके, अनावरण मतलब कि हटाना, पराबैंगनी किरणों अल्ट्रावायलेट रेज की में इसको क्या करते हैं, अनावरण करते हैं, इसको हटाते हैं। तो द्वारा वियुक्त डीएनए फ्रेगमेंट को क्या करते हैं, मेम्ब्रेन पर फिक्स कर देते हैं, नायलॉन मेम्ब्रेन पर एकदम स्थायी कर देते हैं, फिक्स कर देते हैं। और फिक्स करने के बाद क्या करते हैं, डीएनए फ्रेगमेंट जो डीएनए के खंड होते हैं डीएनए प्रोस में संकरित कर देते हैं, उसके साथ मिला देते हैं।
और मिलाने के पश्चात उसमें उसका देखते हैं क्या क्या समानता होती है, क्या क्या असमानता होती है, इन सब चीज़ों को देखा जाता है। तो ये एक टेक्निक होती है कि हम डीएनए फिंगर में फिंगरप्रिंटिंग में कैसे कैसे हम इसकी प्रक्रिया को, इसकी मैकेनिज्म के को द्वारा डीएनए के जो नाइट्रोजनी क्षार होते हैं, उन क्षारों के क्रम को, उनकी सीक्वेंस की समानता और असमानता को पहचानते कैसे। तो इस प्रकार से ये प्रोसेस अप्लाई की जाती है। तो डीएनए फ्रेगमेंट को डीएनए प्रोसेस पर संग्रहित कर देते हैं, फिक्स करने के बाद, इस स्थायी करने के बाद, और फिर एसएलपी एनालिसिस या विश्लेषण करते हैं, जिसमें क्या करते हैं, जो ये फिक्स कर दिया इसको, तो डीएनए के जो क्या होते हैं, बैंड बन जाते हैं। अब ये जो बैंड इस तरह से बनते हैं, इन बैंडों की जैसे किसी किसी में एक में बैंड जो होते हैं बहुत पास पास हैं, या दूसरे में कैसे हैं बैंड, जिस स्थान पर एक में जैसे हैं, जिस डिस्टेंस पर नाइट्रोजनी क्षार है उसी डिस्टेंस पर दूसरे में भी है, तो ये समानता प्रदर्शित करता है। और यह एक में जो डीएनए के बैंड्स बने हैं डीएनए, और ये बैंड्स दूसरे के जो डीएनए का बनाया है बैंड्स, तो उससे सिमिलरिटी है कि नहीं है। तो इन बैंडों की जो बीच में डिस्टेंस होती है, इनकी संख्या होती है, उसके आधार पर सिमिलरिटी या डिसिमिलरिटी, समानता या असमानता देखी जाती है और उसी से इसकी पहचान करते हैं। तो ये बैंड्स होते हैं जिनके आधार पर देखा जाता है कि ये समान है या असमान है। बैंड की संख्या और बैंड्स के बीच में जो डिस्टेंस है, तो दो डीएनए को आपस में मिलाना है, उनमें आपस में देखना है कि इसमें सिमिलरिटी है या नहीं है, तो उनके जो दोनों के बैंड्स बनेंगे, हमने जो प्रोसेस अप्लाई किए उसके बाद, तो डिस्टेंस कितनी है, बैंड्स कितने हैं, ये सबको हम देखते हैं कंटिन्यूसली। फिर पीसीआर एनालिसिस करते हैं, आप शॉर्ट टेंडम रिपीट्स रिपीट्स, नाइट्रोजनी क्षार जो बैंड्स होते हैं, कितनी बार कौन रिपीट करता है, कितनी बार रिपीट नहीं करता है, तो ये सब चीज़ों की हम एनालिसिस करते हैं, बैंड्स की, नाइट्रोजन क्षारों की और बैंड्स के बीच की डिस्टेंस की और उनकी संख्या की, और इसी आधार पर समानता असमानता की हम लोग पहचान करते हैं। तो ये मैकेनिज्म है कि डीएनए का जो हम पहचान करते हैं उसकी टेक्निक, तकनीकी क्या होती वो मैंने आज बताई। और कल हम लोग इसके बारे में पढ़ चुके थे कि डीएनए फिंगरप्रिंटिंग क्या है, इसकी खोज किसने की, इसका उपयोग किसमें किया जाता है और इसकी कहाँ ज़रूरत पड़ती है। तो आप लोगों को ये डीएनए फिंगरप्रिंटिंग की तकनीकी या किसका मैकेनिज्म आज बता दिया, और इसके पहले डीएनए के बारे में हम विस्तारपूर्वक कल डिस्कस कर चुके थे। अब नेक्स्ट टर्न पर हम लोगों को इसमें जो ये चैप्टर है लगभग समाप्त हो गया है, और नेक्स्ट टर्न पर इसके कुछ क्वेश्चन आंसर हम लोग डिस्कस करेंगे और उसके बाद नेक्स्ट चैप्टर स्टार्ट करेंगे। धन्यवाद।